नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे maths Guru official YouTube channel पे। मैं आपका दोस्त Gaurav Yadav. जैसा कि मेरी बात हुई थी आपसे कि अब आपको मैथ्स की क्लासेस शुरू करेंगे भाई। आप लोगों ने लगातार कमेंट मैसेज लगातार किया और मैं कल आपसे 10 बजे लाइव आके भी बात करूँगा। फिर आप अपने सारी चीज़ें बताएंगे कैसे क्या करना है। तो वही चीज़ें मैं आगे स्टार्ट करने के लिए आपको कुछ चबाया हूँ तो कुछ क्वेश्चन भी आपको कराऊंगा। तो कुछ Profit and Loss के कुछ क्वेश्चन हैं वो आप देखिएगा, एंजॉय करिए। और अभी आपके कई सारे एग्जाम, जैसा कि मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था कि लेखपाल, यूपी पुलिस और बहुत सारी चीज़ें हैं। हाँ, थोड़ा लुक चेंज हुआ है, काफ़ी दिनों बाद आपसे मुलाकात हो रही है, काफ़ी अच्छा फील कर रहा हूँ और आशा करते हैं आप भी बहुत अच्छे होंगे। तो ये आपका Maths Guru, आपके इस पर सारी क्लासेस आपको मिलेंगी। कुछ क्लासेस आपको कंपटीशन ग्रुप में मिलेंगी, वो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। आपका जो भी सारा रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, कहाँ पे क्या कौन से क्वेश्चंस क्या रहेंगे। तो आते हैं भाई, शुरू करते हैं अपना क्वेश्चंस। Profit and Loss, जैसा कि मैंने आपसे बताया था, लाभ और हानि, Profit and Loss. देखिए लाभ और हानि कोई बहुत आसान चीज़ें हैं, मैं आपको थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ। देखिए <clears throat> जैसे आप निकालते हैं, फार्मूला आपने पढ़ा होगा, लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटे क्रय मूल्य को हम सीपी लिख देते हैं इंटू हंड्रेड, या हानि प्रतिशत बराबर हानि बटे, ये सब पढ़ा होगा। ये सब पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, मैं बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करता हूँ। सिंपल सी चीज़ें हैं, बहुत आसान वे में करेंगे, ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, आपने शायद वीडियो देख भी रखी होगी Profit and Loss में, कि लाभ और हानि कुछ कोई दिक्कत नहीं होती है। सिंपल वे में अगर आप देखेंगे इसमें तो आपका सीपी क्रय मूल्य होता है और एसपी आपका विक्रय मूल्य होता है और एमपी एमआरपी, ठीक है, तीन चीज़ें होती हैं। तो सिंपल अगर कहीं भी दिया जाए कि भाई दस प्रतिशत का उसे लाभ हो रहा है, अगर आपका सीपी, सीपी हमेशा सौ रहेगा, सीपी आपका सौ रहेगा, अगर उसे दस परसेंट का लाभ हो रहा है तो एसपी क्या होगा भाई, एक सौ दस होगा। ये बात क्लियर होनी चाहिए। ये क्लास उन बच्चों के लिए है जिन्होंने बहुत मुझे रिक्वेस्ट किया था कि बेसिक कमजोर है। अगर आपका बेसिक कमजोर है, बेसिक मैं आपके यहाँ का अभी इस वाले वीडियो में बता दे रहा हूँ और अगली वीडियो जो होगी उसमें आपको कोई सारे हम क्वेश्चन करा देंगे, बहुत सिंपल वे में करेंगे क्वेश्चन। देखिए सीपी आपका हमेशा हंड्रेड परसेंट और एसपी क्या होगा आपका एक सौ दस परसेंट होगा। ये बात क्लियर है। अगर मैं कहूँ कि भाई हमें दस परसेंट का नुकसान हो रहा है, अगर दस परसेंट का नुकसान तो आपका एसपी क्या हो जाएगा नाइन्टी परसेंट, नब्बे रुपये हो जाएगा। लाभ है तो जोड़ दो, हानि है तो घटा दो, और कुछ नहीं करना, बस इतना सा कॉन्सेप्ट है और इसी कॉन्सेप्ट में आपके सारे क्वेश्चन करा दूंगा भाई।
देखिए सिंपल वे में अगर मैं आपसे क्वेश्चन कहूं कि भाई दो सौ रुपये अधिक बेचने पर, अधिक बेचने पर दस प्रतिशत की हानि की बजाय, हानि की बजाय दस प्रतिशत का लाभ होता है, लाभ होता है। सीपी आपको ज्ञात करना है, क्रय मूल्य बताओ, ये आपके पास क्वेश्चन है। ये मैं पहले बता रहा हूँ, ये क्लास आपके लिए उनके जो बेसिक कॉन्सेप्ट है। दो सौ रुपये अधिक बेचने पर दस परसेंट की हानि, पहले उसे हानि हो रही थी तो मतलब पहले कितने बेच रहा था वो, भाई हानि है तो सौ में से घटा दो, कितना, दस परसेंट। पहले वो नब्बे परसेंट बेचता था, अब क्या है उसे दस प्रतिशत का लाभ, तो अगर लाभ है तो जोड़ दो, हानि है तो घटा दो, लाभ है तो अब कितना हो जाएगा भाई, एक सौ दस में बेचेगा। यहां तक बात क्लियर है। अब देखिए अगर आप, तो भाई अंतर कितने का हुआ, ट्वेंटी परसेंट का। ट्वेंटी परसेंट, ये ट्वेंटी परसेंट का अंतर किसकी वजह से है, दो सौ रुपए की वजह से। तो अगर ट्वेंटी परसेंट वैल्यू दो सौ, तो आपसे मैंने बताया था भाई कि सीपी हमेशा क्या होता है, हंड्रेड परसेंट। अगर ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू दो सौ दस के मल्टीपल पे है तो ये भी आपका दस के मल्टीपल पे क्या आ जाएगा, आपका एक हज़ार आ जाएगा। ये चीज़ क्लियर है, बहुत सिंपल वे में। तो अगर आपको मैं ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर यहीं पे मैं थोड़ा सा क्वेश्चन आपको चेंज कर देता हूँ, डिजिट में चेंज करता हूँ और आप आंसर बताइएगा। नौ सौ रुपये अधिक बेचने पर दस प्रतिशत की हानि के बजाय बीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो सीपी बताओ। आपको आंसर इसका बताना है कमेंट बॉक्स में। वीडियो को रोको, एक बार खुद करो। तो भाई पहले क्या था, अब हम इसको और आसान तरीके से, अगर हानि है तो माइनस दस, लाभ है तो प्लस का दस, सॉरी लाभ है तो प्लस का ट्वेंटी, इसमें अंतर कितने का है भाई, थर्टी परसेंट का। माइनस दस और प्लस के बीस में डिफरेंस कितने का है, तीस परसेंट का। तो तीस परसेंट किसकी वजह से है, नौ सौ रुपये की वजह से। तीस परसेंट की वैल्यू कितनी, नौ सौ, किसके मल्टीपल पे भाई, थर्टी के। तो सीपी क्या होता है आपका, हंड्रेड परसेंट होता है। तो हंड्रेड परसेंट भी आपका थर्टी के मल्टीपल हो जाएगा, क्या आ जाएगा आपका, तीन हजार आ जाएगा। क्लियर है, किसी कोई डाउट नहीं होगा। तो ये चीजें आप कहीं ना कहीं बहुत आराम से ऐसे कर पा रहे होंगे। हटा दें भाई, आइए अब मैं आपको थोड़ा एक और कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, जो चीज़ मैंने आपको बताई है स्टार्टिंग में। देखिए ये फिर से मैं कह रहा हूँ आपको, कल मैं 10 बजे आऊँगा, 10 बजे लाइव रहूँगा और वहाँ पे आप देखोगे बहुत आसानी से हम क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे, बहुत सिंपल तरीके से। ये वीडियो थोड़ी आपकी छोटी, बस हमें आपसे अब आज लाइव आपके सामने आ रहा हूँ तो कहीं ना कहीं कुछ क्वेश्चन करा दूँ। अब मैं कह रहा हूँ अगर क्वेश्चन साढ़े बारह प्रतिशत के लाभ पर, लाभ साढ़े बारह प्रतिशत लाभ पर बेचने पर वस्तु का क्रय मूल्य बताएँ यदि विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस अट्ठारह सौ रुपये है। साढ़े बारह प्रतिशत के लाभ पर बेचने पर वस्तु का क्रय मूल्य बताएँ यदि वस्तु का विक्रय मूल्य अट्ठारह सौ रुपये है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। देखिए विद इन सेकेंड आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट है, इसकी वैल्यू क्या होती है? साढ़े बारह को अगर आप सौ से डिवाइड कर दीजिए भाई, परसेंटेज हटेगा, सौ से डिवाइड होगा तो क्या आएगा आपका एक बटे आठ। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था प्यारे बच्चे कि जो लाभ और हानि होता है वो हमेशा आपके वस्तु के क्रय मूल्य पे निकलता है। अगर आपका सीपी तो जिसके रिस्पेक्ट में निकालते हैं वो वैल्यू नीचे आती है, ठीक है। सीपी अगर आपका आठ रुपये है तो आपको प्रॉफिट कितने का होगा भाई, एक रुपये का होगा। अगर सीपी आपका आठ रुपये, प्रॉफिट एक रुपये, तो आप कितने में बेचना चाहेंगे? आठ में खरीदा है, एक का लाभ चाहिए, कितने बेचेंगे? नौ में। बात क्लियर है। अगर आपका आठ रुपये होता क्रय मूल्य तो आपका विक्रय मूल्य कितना होता? नौ रुपये। आपका विक्रय मूल्य है नौ नहीं, कितना है? अट्ठारह सौ। नौ की वैल्यू कितना बता रखा है इसने? अट्ठारह सौ। दो सौ के मल्टीपल पे, तो आपका जो सीपी है ये भी दो सौ के मल्टीपल पे हो जाएगा। क्या आ जाएगा आपका? आठ दूनी सोलह सौ रुपये।
बात क्लियर है यहाँ तक, किसी कोई डाउट नहीं? बहुत ही आसान। देखो मैंने आपको बताया है, लेखपाल, यूपी पुलिस, एसएससी, सॉरी, ग्रुप डी और आरआरबी सीबीटी सेकंड, ये आराम से निकालोगे आप, चारों निकालो और घर वालों को बताओ कि बताओ पापा कौन से हम ज्वाइन करें। ये कॉन्फिडेंस लाना होगा। अब वो समय चला गया, अब कंपटीशन का दौर है, कहीं ना कहीं कंपटीशन बढ़ा है पहले से, तो आपको मेहनत भी ज़्यादा करने की आवश्यकता है। हमें ज़्यादा मेहनत करनी होगी तब कहीं ना कहीं हम ज़्यादा चीज़ें कर पा रहे होंगे। ठीक है, अब कर लोगे? अच्छा एक क्वेश्चन करके दिखा दो भाई, तो हम जान जाएं कि आपको समझ में आ गया है। हम जैसी डिजिट चेंज करेंगे वैसे ही आप भाई क्वेश्चन को डिजिट चेंज करता हूं, आप आंसर बताना प्लीज। ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत के लाभ पर बेचने पर वस्तु का क्रय मूल्य बताएं यदि विक्रय मूल्य आपका दो हजार रुपये है। बताओ भाई, क्वेश्चन वीडियो को रोको और यहाँ पे आप आंसर बताओ मुझे। अब आपको डेली क्लास में आना है और अच्छे से सारी चीजें करेंगे। देखो मैं आपको बता देता हूँ, ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट की वैल्यू क्या होती है, एक बटे नौ। जिनको नहीं आ रहा होगा नौ से ग्यारह में गुणा करेंगे, निन्यानवे प्लस एक सौ बटे नौ, सौ से डिवाइड करेंगे, सौ से कट जाएगा, एक बटे नौ बचेगा। ठीक है भाई, एक बटे नौ। तो यहाँ पे सीपी की वैल्यू कितने आई आपकी, नौ। ये आपका क्या है, लाभ है, तो प्रॉफिट हो जाएगा। यहाँ तक कोई डाउट किसी को? अब देखो अगर नौ रुपए में खरीदा है, एक का लाभ चाहिए तो बेचेगा कितने में भाई, दस में। यहाँ तक बात क्लियर है। दस की वैल्यू कितना इसने बता रखा है, अगर दस रुपए का विक्रय मूल्य तो क्रय मूल्य कितना होता है, नौ रुपए। लेकिन आपका विक्रय मूल्य दस रुपए नहीं, कितना है, दो हजार, दो के मल्टीपल पे है, दो सौ के मल्टीपल पे है। तो आपका जो क्रय मूल्य है ये भी दो सौ के मल्टीपल पे हो जाएगा। क्या आ जाएगा बच्चे, अट्ठारह सौ रुपये। अरे भाई क्लियर है? अरे हाँ या ना, बात समझ में आ गई? बहुत आसान है, मैथ बहुत इजी है भाई। अब इसे फिर से देखो, यहां तक कर लोगे। अब यहीं पे मैं डिजिट चेंज करता हूं, लाभ की जगह हानि कर देता हूं। ये थोड़ा सा मैं आपको पुराना याद दिला रहा हूं कि आपको याद है या नहीं।
यदि विक्रय मूल्य 360 के हानि पर, अभी तक आपने लाभ बहुत कमा लिया भाई, अब थोड़ा हानि हो जाए, बहुत आराम से रिलैक्स से करेंगे। मैं कह रहा हूँ आपको दो महीने में मैं सिलेक्शन दिलाऊँगा, दो महीने में आपका सिलेक्शन होगा भाई। या लेखपाल जिन्होंने पीटी क्वालिफाई किया होगा भाई, पीटी का तो आ ही गया होगा, ठीक है। अब देखो ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट, इसकी वैल्यू क्या है नौ, एक बटे नौ, ये क्या होता है नीचे सीपी। अब यहाँ पे क्या है हानि, तो ऊपर क्या आएगा लॉस आएगा आपका। अगर आप नौ रुपए में खरीद रहे हैं, आपको एक रुपए की हानि चाहिए। ये सॉरी इसका थोड़ा चेंज कर लो जिससे आपका उसमें आए। अगर नौ में खरीदा है, एक में आप आ, का लॉस चाहिए तो आप कितने में बेचेंगे भाई, आठ रुपए में। अगर नौ में खरीदा है आपने, एक रुपए का लॉस चाहिए, आप कितने बेचेंगे आठ रुपए में। आपका विक्रय मूल्य कितना हो गया आठ रुपए, तो आपका सीपी कितना होता है नौ रुपए। आपसे दे कितना रखा है विक्रय मूल्य तीन सौ बीस, आठ की वैल्यू तीन सौ बीस, आठ चौक बत्तीस जीरो, चालीस के मल्टीपल पे, तो ये भी आपका चालीस। Everything will be the in the multiple of fourteen, सब कुछ आपका चालीस के मल्टीपल पे हो जाएगा, तीन सौ साठ रुपये। बात क्लियर है? ऐसे क्वेश्चन तो आप कर ले जाओगे। अब ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं, बहुत जगह एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मैं आशा करूँ ये आप क्वेश्चन कर ले जाएँगे। देखिए बीच में कुछ सारे गैप्स हुए थे हमारे से भाई, लेकिन अब जो है आपको इस चैनल पर प्रॉपर क्लासेस मिलेंगी और हम बहुत ही जल्द अपना स्टूडियो भी सेटअप करेंगे जिससे आपको रेगुलर क्लासेज लाइव भी आके पढ़ाएँगे। और लेकिन कल आप तो दस बजे हमसे मिलेंगे, कल दस सुबह हम मिलेंगे आपको, और थोड़ा क्वेश्चन अच्छे लेवल के लेते हैं भाई। देखिए ये क्वेश्चन आपका रहा, अब एक सामने क्वेश्चन आ गया होगा, इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करने की कोशिश करिए थोड़ा सा। आपको पीडीएफ भी मिलेगी भाई, सब कुछ मिलेगा, सब कुछ, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। बहुत हुआ। देखो <clears throat> जो कॉन्सेप्ट बताया, जो चीज क्वेश्चन कहे वही चीज हमें करना है। कह रहा है दस वस्तुओं का लागत मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। क्वेश्चन आपके सामने है, जो क्वेश्चन ने बोला है वो को हमें लिखना है। दस वस्तुओं की लागत मूल्य, लागत मूल्य क्या मतलब सीपी, टेन सीपी, थोड़ा इधर से लिखते हैं भाई, एक लाइन का क्वेश्चन ही, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं भी लिख लो। क्या है दस वस्तुओं का क्रय मूल्य, दस का सीपी बराबर है नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर, nine S P. Ten C P बराबर नाइन एस पी। अब देखो यहाँ तो अभी तो हमें क्या C P S P value निकालनी पड़ती थी, लेकिन यहाँ पे खुद दे रखा है, सामने वाली वैल्यू होती है। या फिर अगर आप देखो रेशियो निकालना चाहें तो सी पी एस पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, नाइन बटे दस, सामने वैल्यू होती है। अगर सी पी की वैल्यू नौ तो एस पी की वैल्यू कितनी होगी, दस। ठीक है भाई, प्रॉफिट आपको कितना आएगा, एक रुपए का। अब आपसे पूछा है लाभ प्रतिशत, तो भाई प्रॉफिट परसेंट क्या हो जाएगा, एक किस पे हो रहा है देखो अब नीचे कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं नीचे क्या आएगा। ये मैं आपको क्लास रिवाइज करा रहा हूँ, मुझे पता है आपको आता है, सब कुछ मुझे पता है। एक बटे नौ हो जाएगा, क्या हो जाएगा वैल्यू ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत। बात क्लियर है, समझ में आ गया भाई? ठीक है, बहुत आसान है। ऐसी आपको profit loss, percentage, C I S I, time and distance, time and work, सारे क्वेश्चन, सारे thing, everything will be fine, सब कुछ आसान से होगा। अब अगला क्वेश्चन करके बता दो भाई, ज़्यादा हम आपका टाइम नहीं लेंगे। अब जल्दी जल्दी आप क्वेश्चन करो। सामने आपके क्वेश्चन ये रहा, कह बाई सेलिंग आप, एक मिनट मैं आपको इस क्वेश्चन को थोड़ा सा पूरा दिखा दूं, पूरा क्वेश्चन दिख नहीं रहा है, रात को शूट कर रहा हूं मैं, सब कुछ मुझे ही करना पड़ रहा है। अब दिख रहा होगा आपको क्वेश्चन, कह रहा है कि भाई साठ मीटर कपड़ा बेचने पर मैं तीस मीटर कपड़ा के विक्रय मूल्य के बराबर घाटा सहता हूं, लॉस सहता हूं, तो हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए अगर आपको नुकसान हो रहा है, इसका मतलब क्या, आपका जो कॉस्ट प्राइस है, क्रय मूल्य है, वो ज़्यादा है विक्रय मूल्य से। ठीक है, तो मैं कह रहा क्या, क्या कर रहा है, मैं घाटा सहता हूँ, नुकसान हो रहा है। नुकसान कब होगा भाई, जब साठ मीटर का कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होगा साठ वस्तुओं के विक्रय मूल्य से। तो अगर कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है विक्रय मूल्य से तो हम इसको घटा देंगे, हमें पता चल जाएगा कितना के बराबर है भाई, तीस मीटर के विक्रय मूल्य। किसके बराबर, तीस मीटर के विक्रय मूल्य के, तीस मीटर के विक्रय। क्वेश्चन ने जो कहा हमने वो लिखा। ठीक है, यहाँ तक बात कोई दिक्कत नहीं किसी को। तो भाई एसपी इधर भी तो उधर चला जाएगा, साठ सीपी बराबर क्या हो जाएगा, नाइन्टी एसपी। अब यहाँ से क्लियर हो गया आपको? हाँ भाई, यहाँ तक तो हो जाएगा आपको, बात क्लियर हुई नहीं क्लियर हुई? हानि प्रतिशत आपसे पूछा है भाई, भाई जो क्वेश्चन ने कहा 60 मीटर कपड़ा बेचने मुझे क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है, तो हमें लॉस जो निकालते हैं हमेशा, वो जो लॉस होगा आपका हमेशा वो कॉस्ट प्राइस से में से सेलिंग प्राइस घटा देंगे। तो 60 वस्तुओं का जो क्रय मूल्य था उसमें से हमने 60 वस्तुओं का विक्रय मूल्य घटा दिया, तो उसे क्या बताया कि भाई 30 मीटर के कपड़ा के विक्रय मूल्य के बराबर, तो 30 एसपी हो गया। तो एसपी को उधर ले गए, तो ये काट दो, अगर आप काटेंगे तो सीपी और एसपी का रेशियो जो आ जाएगा तेईस दोनों साठ, तेईस तेईस नब्बे होता है, थ्री बाई टू। बात क्लियर है यहाँ तक? तो अगर सीपी की वैल्यू 3 तो एसपी की वैल्यू 2, तो आपका अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है भाई, नुकसान हुआ है आपको, हानि हुई है कितने की, एक की। तो अगर आप लॉस परसेंट देखेंगे तो क्या आएगा, एक की हानि कितने पे, 3 पे, क्योंकि नीचे 3 आएगा, परसेंटेज गुणा 100 कर देंगे, क्या होगा thirty three by two percentage. बात क्लियर है, आसान है भाई, क्लियर है? फिर से एक बार देख लो। अब अगला क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, आप मैं जब तक क्वेश्चन मिटाऊंगा तब तक आप कर देना भाई। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसको जल्दी से करके बताओ मुझे, जल्दी से आंसर बताओ, वीडियो को रोको, आंसर बताओ मुझे। क्या तैंतीस थर्टी थ्री मीटर कपड़ा बेचकर एक व्यक्ति 11 मीटर कपड़े के क्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाता है, उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। जो कहे क्वेश्चन हमें वो करना है। 33 मीटर कपड़ा बेचकर यहाँ पे क्या है, लाभ कमा रहा है, लाभ कमाएंगे तो क्या सेलिंग विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य को घटाएंगे, किसका भाई 33। एक लाइन में आपका क्वेश्चन होगा भाई, कितने के बराबर हो रहा है ये आपका 11 मीटर कपड़े के क्रय मूल्य के, तो क्या हो जाएगा 11 सीपी। यहां तक किसी कोई डाउट नहीं। अब 33 एसपी बराबर क्या हो जाएगा, ये जाकर उधर जुड़ जाएगा 44 एसपी सीपी। क्लियर है यहां तक? अगर कट कर दोगे तो भाई क्या हो जाएगा, 3 बार ही जाएगा, 4 बार जाएगा, तो एसपी अपॉन सीपी का जो रेशियो आएगा फोर बाई थ्री। मतलब अगर सेलिंग प्राइस 4 रुपये है तो कॉस्ट प्राइस आपका कितना है 1, तो लाभ कितने का हुआ भाई 1 का, तो आपका प्रॉफिट परसेंटेज 1 का हुआ, लेकिन अब किस पे, 4 पे या 3 पे, हमेशा लाभ हानि क्या होता है क्रय मूल्य पे, तो क्या हो जाएगा 3 पे, तो 1/3 परसेंटेज के गुणा 100 कर दो बच्चे, तो क्या आ जाएगा आपका thirty three to one by three percent. बात क्लियर है, किसी कोई डाउट नहीं। तो बहुत ही आसान तरीके से मैथ ऐसे सॉल्व करेंगे। तो आशा करता हूँ आप कल हमें मिलेंगे, ऐसी ही आपको रेगुलर वीडियो मिलेगी। कल आप डेली आप चैनल पर विजिट करें, ऐप जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें प्लीज़। एक बार आप दोस्तों फिर से हमें उठना है, फिर से हमें बहुत सारी चीज़ें करनी है, तो जो हमारे जो दोस्त जुड़े थे हमसे, एक बार प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर करिएगा, अपने ग्रुप में जितना शेयर करेंगे और जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे कहीं ना कहीं हम उतने ज़्यादा मोटिवेट होंगे और आपको भी सारी क्लासेस आपको फ्री में कराएंगे भाई। ओके, थैंक यू दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।